बच्चे के बेहतर भविष्य का निर्माण होता है स्कूल से। वो स्कूल जितना बेहतर होता है उतना ही अच्छा और स्वर्णिम भविष्य उस बच्चे का हो सकता है। फिरोजाबाद शहर में एक ऐसा ही स्कूल है जिसने तमाम बच्चों के भविष्य जो है वो संवारे हैं, बनाए हैं, उन्हें शेप किया है। स्कूल का नाम है Kids Corner Senior Secondary School. Kids Corner school के तमाम बच्चों ने, चाहे यूपीएससी का एग्ज़ाम हो, नीट का एग्ज़ाम हो, आईआईटी हो, इस तरीके के तमाम एग्ज़ाम्स में जो है वो उन्होंने कीर्तिमान स्थापित किया है। आज हमारे साथ dr mayank bhatnagar जी हैं। डॉक्टर साहब, सबसे पहले तो बहुत बहुत स्वागत आपका। आ, सर, आप हमें बताएं कि आपके आ, बच्चों ने किस तरीके से ये एग्ज़ाम, कौन-कौन से एग्ज़ाम में बच्चे क्वालिफाई हुए हैं और क्या कुछ स्कूल ने अचीव किया है, इसके बारे में थोड़ा सा बताएं।
नमस्कार, मैं Mayank Bhatnagar, director Kids Corner Happy Senior Secondary School. बड़े गर्व के साथ मैं आप सब लोगों को सूचित करता हूं कि ये साल हमारे स्कूल के लिए एक लैंडमार्क लेके आया है और इसी साल में हमारे स्कूल के बच्चों ने बहुत ही सुखद परिणाम दिए। शुरुआत करता हूँ ऋषभ यादव, जो कि हमारे यहाँ क्लास सिक्स से लेके क्लास ट्वेल्थ तक का स्टूडेंट रहा। ये ऐसी कक्षाएं हैं जहाँ पे बच्चा अपना बेस बनाता है। तो वो बच्चे ने बराबर अपनी पूरी लगन से दसवीं क्लास के अंदर भी टॉप किया, स्कूल टॉप नहीं डिस्ट्रिक्ट टॉप किया, और ट्वेल्थ क्लास में भी इसी बच्चे ने डिस्ट्रिक्ट टॉप किया। मैं आपको बताऊं, उसके बाद हमने यहीं पर मैंने आईआईटी की कोचिंग के कुछ प्रोफेसर्स को यहीं बुलाया और उनको एडुक्वेस्ट इंस्टीट्यूट के अंदर उसको कोच किया।
हम्म। हम्म।
उसी बेस पे बच्चे ने आईआईटी का एडवांस बहुत अच्छी रैंक के साथ उसने निकाला और आईआईटी कानपुर से उसने इलेक्ट्रिकल इंजीनियरिंग करी। और उसके बाद भी वो बच्चा हमेशा कॉम्पिटिशन्स के लिए हमेशा आतुर रहा। He was very excited and always he thought कि भाई मैं अपने आप का सर्वोच्च मुकाम मुझे पाना है। Then he started preparing for UPS. UPSC के लिए उसने प्रिपरेशन शुरू किया और उसने अटेम्प्ट दिया। फर्स्ट अटेम्प्ट में उसका वो डिज़ायर्ड रैंक नहीं आया, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। उसने फिर दोबारा पूरे अपनी लगन से सेकंड अटेम्प्ट दिया और सेकंड अटेम्प्ट के अंदर उसने 643 रैंक हासिल करी 2022। और हासिल करने के बाद उसको आईआरएस ऑफर्ड हो गया, लेकिन उसने फिर भी कहा कि मुझे आईआरएस नहीं कर। फिर उसने दोबारा अटेम्प्ट दिया। दोबारा अटेम्प्ट के बाद उसने अपनी रैंक बहुत इम्प्रूव करके विद इन 400 लाए, जहाँ उसको आईएएस ऑफर्ड हो गया। तो ये हमारी लेगेसी है कि हम अपने बच्चों को स्कूल के जो भी स्टूडेंट्स हैं उनको अपना बच्चा समझते हैं, हिचकते नहीं, उनसे कभी भी एक अधिकार से बात करते हैं, जैसे उनके माँ बाप उनसे एक अधिकार से बात करते हैं, अधिकार से उनको अपने बच्चे की तरह डाइवर्ट करते हैं गलत कामों से, वैसे ही हम भी बच्चों के साथ बिल्कुल वही बिहेवियर करके उनका इंटरेस्टेड फील्ड में उनको प्रमोट करते हैं। निकिता गुप्ता एक बच्ची जो शुरुआत से किड्स कॉर्नर में पढ़ी, उसने भी नीट क्वालिफाई किया है, नीट क्वालिफाई 369 रैंक के साथ में किया है। एक प्रियांशु दयाल बच्चा था, मैं आपको बता दूं भी, जो हमने दो साल पहले एनुअल फंक्शन किया उसके अंदर उस बच्चे ने ड्रामेटिक्स में मेन लीड करी और बहुत अच्छा एक्टर है वो बच्चा।
जी।
और प्रियांशु दयाल ने IIT JEE advance with 2699 rank उसने निकाला और बेस्ट सेवन आईआईटी सेंटर्स उसको मिल रहे हैं। सौम्या गुप्ता जो प्लेवे से ट्वेल्थ तक हमारे यहाँ पढ़ी, उसने भी नीट क्वालिफाई किया विद 695 रैंक
जी।
और उसको भी उसके और टीचर्स ने, जैसे विनय सर ने भी उसको काफ़ी गाइड किया और वो डिप्रेशन में चली गई थी, उस डिप्रेशन से निकाल के विनय सर ने उसको काफ़ी गाइड किया। विनय सर हमारे यहाँ नहीं है लेकिन हार्टफुलनेस के टीचर हैं, उन्होंने उस बच्ची को अपलिफ्ट किया, एक डार्क स्टेज से लाके एक बहुत ब्राइट स्टेज में रखा, जो कि एक बहुत बड़ी बात है। और उस बच्ची ने भी, ये सौम्या गुप्ता ने नीट क्वालिफाई किया विद 695 रैंक। ओके, अक्षांश गंगवार एक बच्चा जो हमारे यहाँ से शुरुआत से हमारे यहाँ पढ़ा, उसने क्लैट क्वालिफाई किया, common law admission test with 40 UP rank only. उसके बाद निकेत वर्मा, अभी चार साल पहले Niket Verma qualified for PCS, qualified करके अब बाकायदा वो एसडीएम पोस्टेड हुआ।
जी।
और इसी साल अमन तोमर, अमन तोमर जो बच्चा हमारे यहाँ नाइन टेंथ इलेवन ट्वेल्थ में शुरुआत से पढ़ा, वो उसने इंडियन नेवी के अंदर लेफ्टिनेंट की पोस्ट अभी हासिल करी। और एक और बच्चा जो अभी आज पता चला हमें, ईशान गुप्ता, जिसने कैट एग्जामिनेशन क्रैक करके आईआईएम रांची के अंदर एडमिशन लिया है। तो ये सब चीज़ें दिखाता है कि एक स्कूल की सक्सेस स्टोरी क्या होती है। देखिए, शिक्षक वही है जो बच्चे के हृदय में छोटा सा कोना बना रहे, और वो कोना कैसे बनता है? जब आप उसके स्वर्णिम भविष्य के लिए कुछ योगदान दें।
It is always said for cracking all these sort of competitions schooling should be good. जिस बच्चे की स्कूलिंग अच्छी नहीं होती उन बच्चों को कोई भी कॉम्पिटिशन्स क्रैक करना बहुत मुश्किल हो जाता है। लेकिन मैं गर्व के साथ कहता हूँ कि हमारा स्कूल एक ऐसा स्कूल है जहाँ एनवायरनमेंट भी ऐसा है, डिसिप्लिनरी एनवायरनमेंट है। मेरे यहाँ बच्चा कोई गलत हरकत नहीं कर सकता। ये आप मुझे से नहीं बल्कि मेरे पेरेंट्स से पूछ सकते हैं कि कितना डर और रेस्पेक्ट बच्चों के अंदर है। अनुशासित, result oriented and specified teaching. हम कोशिश करते हैं कि किड्स कॉर्नर के अंदर हम बच्चों को एक स्कॉलर्स के रूप में प्रोड्यूस करें। हम बिलीव करते हैं कि हम ऑर्डिनरी चीज़ों को एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी तरीके से उनको सिखाएं। ऑर्डिनरी थिंग्स, जैसे generally we teach students that कि बिहेवियरियल पैटर्न कैसा है, कि आप किसी से बात करें तो कैसे करें। तो वी टेल देम कि there are two little magic words which can open any door with keys. One little word is thanks, another little word is please. तो हम इस तरीके से उनको बोलते हैं कि आप ऐसे शब्दों का प्रयोग करेंगे जिससे कि लोगों के हृदय के द्वार खुल जाए। तो that is what how we teach in terms of education. Education का मतलब सिर्फ किताबी कीड़ा बनाना नहीं, वो एक पर्सनैलिटी बनाना है। और किड्स कॉर्नर में हम कमिटेड हैं वो पर्सनैलिटी देने के लिए।
सर, अब नया सेशन स्टार्ट हो गया है और काफ़ी लंबी छुट्टियों के बाद, समर वेकेशंस के बाद में अब जो नए सिरे से स्कूल खुल रहे हैं, तो क्या कुछ आपने नया किया है स्टूडेंट्स के लिए?
हमने इस सेशन में ह्यूमैनिटीज स्टार्ट किया। इस ये ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम है, इसको लोग समझते हैं कि अरे ये आर्ट स्ट्रीम, ह्यूमैनिटीज स्ट्रीम कौन लेगा, लेकिन मैं आपको बता दूं आई ए एस, पी सी एस और ज़्यादातर सिविल सर्विसेज में वही बच्चे आते हैं जो ह्यूमैनिटीज से निकल के आते हैं। इस साल हम वो भी शुरू कर रहे हैं। प्लस इस साल हमने अपने टीचर्स को ये पूरा फोकस कर दिया है कि अपने आप को कैटेगराइज करें, चार कैटेगरी में बच्चों को रखें, concentrated, semi concentrated, diverted and also no attention, no not attentive children. तो जो लोअर कैटेगरी है उसमें एफर्ट्स एंड रिवार्ड्स, ऐसे बच्चों को जो बिल्कुल कुछ नहीं करते क्लास के अंदर, अटेंशन नहीं देते, शैतानी करते हैं, उनको जाके टीचर्स समझाएं कि अगर आप ज़रा भी इम्प्रूव करोगे, आप हमको फाइव आंसर्स के करेक्ट जवाब देंगे क्वेश्चंस के, अगर आप फाइव क्वेश्चंस के करेक्ट जवाब देंगे तो हम स्टेज पर जाके आपकी क्लैपिंग कराएंगे। We will do your clapping on the stage that at least concentrate in studies and whole school is going to clap you. Assembly के अंदर हम उन बच्चों की क्लैपिंग करवाएं, तो कहीं ना कहीं कोई द्वार खुलेगा जो बच्चा, हर बच्चे के अंदर एक अटेंशन पाने का एक बहुत भाव होता है कि कैसे भी कुछ को तो मिल जाता है अटेंशन पाने का, जिन्होंने स्टडीज़ में बहुत अच्छा किया, पूरी दुनिया कॉन्ग्रेचुलेट करती है उनको। फिर जब वो बच्चा पढ़ाई के माध्यम से अपने आप को दिखा नहीं पाता तो इधर उधर शैतानी करके अपनी अटेंशन को दिखाना चाहता है, अटेंशन पाना चाहता है। तो हम उनके इसी माइंडसेट को चेंज करने के प्रयास करते हैं कि अपना सही ट्रैक पे आओ, कोई भी बच्चा कम नहीं होता। मैं ये मानता हूँ कि अगर कोई शिक्षक ये बोलता है कि ये बच्चा नहीं, सर ये बच्चा कुछ नहीं कर सकता, तो मैं कहता हूँ वो टीचर कभी कुछ नहीं कर सकता। हर बच्चे के अंदर एक इनॉर्मस टैलेंट है, बस उसे पहचानने की ज़रूरत है। उसको पहचान के आप एक शार्पनर की तरह उस पेंसिल को छील दीजिए और फिर देखिए कितनी सुंदर लेख आपके सामने वो लिख के देता है।
तो ये थे हमारे साथ doctor Mayank Bhatnagar, director of Kids Corner Senior Secondary School, जिन्होंने आज हमारे साथ चर्चा की और उन्होंने अपने स्कूल की उपलब्धियों के बारे में बताया। बच्चों ने जो कीर्तिमान स्थापित किए हैं उनके बारे में आज हमसे चर्चा की। हमारे साथ जुड़े रहने के लिए आपका बहुत बहुत शुक्रिया।